बात खाने पीने की हो जाए, किसी खास मौके पर परिवार या दोस्तों के साथ लांच या डिनर करने, सबी लोग रेस्टरॉण जाते हैं, जहां वेटर आपके लिए मेन्यू सर्फ करते हैं, लेकिन आज हम आपको एक खास काफे में लेकर जाने वाले आदेती यहां रोबोट्स खाना सर्फ करते हैं, यहां रोबोट्स खाना सर्फ करते हैं, यह काफे पूरे शहर में मश्यूर हो गया है यू तो यह काफे देश के किसी भी आम काफे की तरह है, लेकिन अलग इस माइने में है कि यहां वेटर्स इंसान नहीं, बलके रोबोट्स हैं, वो भी पूरी तरह मेड इन इंडिया राजिस्थान की जोधपुर में रेजिदेंसी रोट पर ये अनोखा कैफे खुला गया है, जहां रोबोट्स ही आपका ओर्डर लेंगे और रोबोट्स ही खाना पर उसेंगे, तो बस ओर्डर दीजिए और रोबोट्स आपको सर्फ करने के लिए हाजिर होगा इस रोबोट को मेक इन इंडिया की तरस पर तयार किया गया है, इस कैफे में फिलहाल पाँच रोबोट रखे गए हैं, जैसे ही ग्राहक कैफे में आएगा, ये रोबोट गेट पर उनका स्वागत करेंगे, उन्हें सैनिटाइज करेंगे, ग्राहकों के सभी सवालों का जवाब देंगे, कस्टमर के ओडर देने पर किचन से खाना लेकर रोबोट टेबल पर सर्फ करेगा, लगाता परदान मंदरी मोधी भी भारत में आत्म दिर्वरता को लेकर कहते रहते हैं, उस आत्म दिर्वरता की एक पहल जोधपूर में देखना को मिली, अब जोधपूर वाजियों को रोबोट के जरीए, अगर रेस्टोरने जबने की आफे में आता है तो आपको झालोड़ झालोड झालोड़ झालोड़।